तो सिद्धार्थ, जिस तरीके से CONGRESS आरोप लगा रही है, कांटे की टक्कर है, ये तो बिल्कुल क्लियर हो चुका है। बम्पर मतदान आपके लिए कितना आशावादी है या पिछली बार की तरह ही नौबत आने वाली है? पिछली बार जो Jyotiraditya Scindia लाइफलाइन बने थे, इस बार किसी और को तलाशना पड़ेगा।
देखिए दिव्या जी, सबसे पहले तो जो एनालिसिस आज किया गया कि महिलाएं निकल करके बहुत वोट कर रही हैं, मैं मानता हूं कि वो बहुत करेक्ट एनालिसिस है। और महिला साइलेंट वोटर होती है, महिला बताती नहीं है कि वो अंदर जाके किसका बटन दबा रही है, पर वो मनी मन में जानती है कि कौन मेरे साथ खड़ा है, कौन मुझे आगे बढ़ाएगा, कौन मेरी बात करता है, और वो उसका बटन दबाएगी। तो अगर महिला वोट कर रही है तो हम तो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट हैं कि वो हमारे लिए वोट कर रही है। और ये सिर्फ लाडली बहना योजना के लिए नहीं है, ऐसा नहीं कि मध्य प्रदेश में एक स्कीम आई तो उस कारण से महिलाएं वोट कर रही हैं। जो एक कलेक्टिव कॉन्शियस है महिलाओं का, जब वो देख रही हैं कि सेंटर में भी स्टेट में भी कैसे सब लोग, कैसे पूरी सरकार, कैसे पूरा नेतृत्व महिलाओं को आगे बढ़ा रहा है।
राजू जी, एक बार सिद्धार्थ जी बात खत्म कर लें, उसके बाद मैं आपके पास आऊंगी।
नारी
एक बार सिद्धार्थ जी को अपनी पूरी बात खत्म कर लेनी चाहिए। जी सिद्धार्थ।
कैसे देखा जा रहा है कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम सेंटर में आया, उनको आरक्षण दिया गया। कैसे देखा गया कि पहली बार हमारी आर्म्ड फोर्सेज में महिलाओं को परमानेंट कमीशन मिला तो मोदी सरकार के अंडर मिला। कैसे देखा जा रहा है कि कोई स्टार्टअप में अगर महिला डायरेक्टर है तो उसको ज्यादा पैसा मिलता है, पीएम का आवास के अगर योजना में उसको आवास मिलेगा तो महिला के नाम पर रजिस्टर होगा। ऐसी लगा एक लंबी फहरिस्त है उन योजनाओं की जो महिलाओं को वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही है जिसके लिए वो लंबे समय से आशान्वित थी। तो इसलिए मैं मानता हूं कि इसके लिए तो हम कॉन्फिडेंट हैं कि ये जो बंपर वोटिंग है ये हमारे पक्ष में है और मजबूत सरकार हम दोनों प्रदेशों में जो जिनकी चर्चा अभी हम कर रहे हैं उनमें हम जरूर बनाने वाले हैं। रही बात, मैं दूसरी बात जोड़ना चाहता हूं दिव्या जी, पहली बार ऐसा हुआ है कि मध्य प्रदेश की वोटिंग में एक ऐसा कहा जा रहा है कि एक नया सेक्ट क्रिएट हुआ है, वो है बेनिफिशियरीज का, लाभार्थियों का। ये देश में देखने को मिल रहा है। पहली बार भारतीय राजनीति में लोग कह रहे हैं कि जो लाभार्थी हैं वो सरकार को वोट कर रहे हैं। मतलब लाभार्थी, जहां जिस देश में ज्यादा ये कहा जाता था इतना परसेंट मुसलमान हमारा वोटर, इतना परसेंट ये जाति, इतना परसेंट वो जाति, अब एक नया सेक्ट आया, वो लाभार्थियों का सेक्टर, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा है। ये वो लोग हैं जिनको सरकार की नीतियों का लाभ मिला है, ये वो लोग हैं जो सरकार की नीतियां जहां पहले भ्रष्टाचार में डूब जाती थी, अब उन तक वो योजनाएं पहुंच पा रही हैं, उनका लाभ है। मैं एक अंतिम बात भी इसमें जोड़ना चाहूंगा। मैं धन्यवाद करता हूं राजू जी का, उन्होंने माना कि हमारे नेता का ही पॉपुलैरिटी है और सीएम सीएम शिवराज जी के पीछे बहुत लोग हैं, इतना लंबा समय उन्होंने काम किया, उनने स्वीकार किया, मैं, मैं उनका साधुवाद करता हूं। और हमारे पास अगर नेता ज्यादा है प्रदेशों में तो उनको चिंता नहीं करनी चाहिए। ये, ये भारतीय जनता पार्टी की लीडरशिप है, है हमारे पास नेता, इसमें क्या, हमारे पास सेंटर में भी एक ऐसा नेता है जिसके नाम पर बहुत वोट पड़ता है, देश दुनिया में लोग उसको मानते हैं। इसमें आपके पास नहीं है तो इसमें हमारी गलती नहीं हो सकती। और इसीलिए प्रदेश में भी एक मजबूत नेतृत्व हमारे पास है, सभी हमारे नेता मिलकर के चुनाव लड़ रहे हैं, एक मजबूत चुनाव हम लोग लड़ने का काम कर रहे हैं। एक अंतिम बात दिव्या जी, अगर आप मुझे मौका देंगी तो मैं जरूर कहूंगा।
नहीं, लेकिन सिद्धार्थ, आप लोगों को तो ज्यादा श्योर होना चाहिए ना जीत के लिए, चूंकि आपने आप, आप कह रहे हैं हमारे पास नेता है, लेकिन आपने किस तरीके से इस चुनाव में एक्सपेरिमेंट किया, राष्ट्रीय महासचिवों को, केंद्रीय मंत्रियों को, राज्य मंत्रियों को विधानसभा का टिकट दे दिया। यहाँ नहीं, यहाँ तक कि जो राष्ट्रीय महासचिव हैं वो ये कह रहे थे कि मैं तो यकीन नहीं कर पा रहा कि मुझे विधानसभा चुनाव लड़ना पड़ेगा। तो आपको तो बहुत ज्यादा श्योर होना चाहिए।
बिल्कुल श्योर है, बिल्कुल आपने ठीक बताया, हंड्रेड परसेंट श्योर है। और ये ऐसा हमने पहले चुनाव में नहीं करा, हमने तो पहले भी किया है, हमने मिजोरम में भी किया था, हमने केंद्रीय मंत्री को उतारा था वहां पे विधानसभा चुनाव में। ये तो हमारी पार्टी के कार्यकर्ता की सभ्यता है कि वो आकर के टिकट मिलने के बाद भी कहता है कि मैंने जीवन में सोचा नहीं था कि मैं चुनाव लड़ूंगा।
नेताओं की कमी होगी तभी तो आपको सेंटर से नेता लाने पड़े, नेताओं की कमी होगी तभी तो सेंटर से नेता लाने पड़े, नहीं तो चुनावी मैदान के लिए आपको सेंटर से क्यों नेताओं का वहां जमघट लगाना पड़ा?
देखिए दिव्या दिव्या जी दो दिव्या जी दो बात नहीं हो सकती। एक तरफ कहा जाए अरे इतने सारे नेता हैं, सारे नेता लाके स्टेट में लड़ा दिए, अरे इनके तो मुख्यमंत्री के दावेदार इतने ज्यादा हैं, और दूसरी तरफ कहा जाए कि नेताओं की कमी होगी। हमारी पार्टी सभ्यता वाली पार्टी है, यहाँ लड़ाई नहीं होती टिकटों के लिए। यहाँ जिस कार्यकर्ता को जो जिम्मेदारी दी जाती है वो अपनी जिम्मेदारी का बहुत सफलता के साथ निर्वहन करता है। और ऐसी जिम्मेदारी, ऐसी कार्यकर्ता, मैं अपना जिम्मेदारी निभा रहा हूं टीवी पर, कोई लड़ रहा है चुनाव लड़के, कोई प्रधान सेवक है इस देश का, कोई अन्य जिम्मेदारी में, ये हमारे पार्टी कार्यकर्ता बेस्ड की पार्टी है, कैडर बेस्ड पार्टी है। ये CONGRESS की तरह एक परिवार के पीछे भागने वाली और वहां पे अपने नंबर लिखवाने वाली पार्टी नहीं है। और इसीलिए हमारी पार्टी में इन प्रकार की बातों का हम लोग मानते नहीं कि कोई रेलेवेंस है, क्योंकि जब नेतृत्व एक साथ है, जब सारे कार्यकर्ता एक साथ है और कॉन्फिडेंस बस इतना है कि मध्य प्रदेश में सुशासन को आगे लेकर के जाना है और छत्तीसगढ़ में जो कुनीति, कुशासन और करप्शन का राज रहा है उसको बदलना है। और जब जनता आपके साथ होती है तो आपको इन चीजों की चिंता नहीं करनी पड़ती। छत्तीसगढ़ में लहर बदल चुकी है, छत्तीसगढ़ के लोग कह रहे हैं अब बहुत हुआ, अब हमें इनसे मुक्ति दिलाओ।
ठीक है, तीन दिसंबर को पता चल जाएगा कि लहर किसके पक्ष में है।
और मध्य प्रदेश में लोग।